नमस्ते दोस्तों तो आपका स्वागत है हमारी चनल में तो आज हम बात करने वाले हैं कच्छ के अद्भूत और समुरुद्र इतिहास के बारे में चलते हैं कच्छ और इतिहास के पन्नों को थोड़ा पलतते हैं कच्छ कच्छ जो गुजरात राज्या में आया हुआ है और गुजरात में आया हुआ यह के सकता है कि कच्छ का मतलब होता है कभी कभी गीला और सुख अब मैंने यह पढ़ा है और मैंने आपको बताया है कि कच का मतलब है कभी-कभी गिला और कभी-कभी सुका पर कच का बोगोलिक जो आकार है उसमें कच रन का बहुत ही ज़्यादा महत्व है क्योंकि रन से ही तो सुन्दर दिखता है हमारा कच हमारे कच में दोला विराया हुआ है और दोला विरा सिंदुगाटी की स्वग्यता का सबसे सुन्दर सहर है ये पांच सिंदुगाटी के ऐसे सहर है जिसके बारे में बात की गई है पर हम बात करेंगे दोला विरा की बारे में दोला विरा बहुत ही जड़ा प्राचीन है और ये कच में आया हुआ है और इसकी सुन्दरता मतलब आप देखो ना आप डंग रह जाओगे आप सोचोगे यार इतनी सुन्दर जगाती और इस जगा का ये महत्वता आपने कभी सोचा नहीं होगा दोलविरा के बाद ये चार जगा है जो सिंदु गाती की प्रतिस्था को बढ़ाती है और ये सिंदु गाती की अमानत है आपको पता है कच में कौनसे कौनसे राजाओं है राज किया है तो मैं बताता हूँ एक तो चालो क्या स्वलंकी एन चावला राजा उने राज किया है उनको कुछ वंस कहा जाता है पर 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 जो जड़ेजा राजपूत है उन्होंने कच पे बहुत ही अच्छा सासन किया ये कहा जाता है मतलब जड़ेजा राजपूतों ने कच को एक स्वतंत्र राज्य की गोस्ता के थी बारवी सताब दी में और भूज उनका राजदानी थी मतलब सोचो हमारा कच एक राज्य था हमारे कच को मुगल गुलाम बनाने आये थे पर हमारे जड़ेजा राजपूतों ने हमारे कच को गुलाम नहीं होने दिया और हमारा कच हमने स्वतंत्र रहा पर 19 सदी में अंग्रेजों ने इस इंडिया कंपनी के थ्रू अपने कच को अपने अंदर ले लिया पर हमारा कच तब भी विशाल था और अब दी दिताल है 1947 में कच भारत का हिस्ता बन गया और 1960 में हमारे गुजरात राज्ये का एक सुन्दर सहर बन गया कच अब हमारा है हम गुजरातियों का हम पार्थियों का है एक को बता है कच में लाखों लोग आते हैं त्राविल करने के लिए और कच की सुन्दर्ता को निहारता है मैं यह कहना चाहता हूं कि कच नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा तो एक बार आपको कच आना चाहिए और कच की सुनता को मी आपकों से देखना